ए हलो आप रिवान क्येसे हैं आप सब ऐहोप तु सब ठीक होंगे और आज है फ्रायडे और बज़रे हैं सुब की सबग ह्यारा तो मैंने अज मॉर्णिंग में बोचाई लिए था और मैंने लंग कर लिए आज लंग मेंने करे हैं मूली के प्रॉंठी चाय पी ली हैं मैंने अब क उ इकल के व्लाउग में बताया था कि चाय जो है मैं अजुआ है वाली पीरी हो तो अब ही मैंनेरेकाट ली है अलू कि सब्ती sujet पत्ते डालके बहुत अची सब्जी बनती है तो मैंने अब इकाटके रख लिए सब्जी तो मैंने यह सब्जी जो है वो काटके रख लिए है अब मैं जाड़ी हूँ डस्टिंग करने तो चलिए काम शुरू करते हैं विराज का क्या हुँ दुआपना मैं यह सब्कूता है जाए हुँ कि अच्छ स Ψ साथ 1कास मैं शो ची जाए है, भड़नה कर दो साख भाभते विराभतेवίας कर दो पन्हां कर पो पूलते हैं घजे हैं तो औह जाए है जा हह था है झाल झाल प्रोफिते हैं बनाने जा रहे हैं आलू मूलिय की सबची तो यहां पर हमारा तेल जो है वो गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे पहले थोड़ी सी हल्दी कि हल्दी बाद में डालते हैं थोड़ी सी कच्ची रह जाती है थोड़ी सी इसमें डालेंगे हल्दी हल्दी के बाद हम डालें इसमें मूलियों के पत्ते पत्ते डालने के बाद इसको अच्छी तरह से ही ला लेना है और मैंने यहां पे पतिले में पहले अलू मूलियों जो है वो डाल के रख चुई है ताकि जो भी थोड़ा से थोड़ा से पत्तिरा बगएरा होता है वो रसानी से निकल दाए अब मैं इसको पहले अच्छी करण से दो लेती हूं मूलियों को फिर इसमें डालेंगे अब मिस में डालेंगे यह अलू मूलियां मैंने इसको दो बारी पानी में वोच कर लिया है कि इसमें अभी मैंने सिर्फ हल्दी डाली है और इसको चतर से हिलाने के बाद थोड़ी देज के लिए इसको ऐसे रखूंगे फिर डालूंगे इसमें नामक और लाल मिर्च खुश्बू अच्छी आ रही है मूलियां है मूलियों की और उसके पतों की खुश्बू बहुत ही अच्छी आती और यह सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है अब एक मिनट के लिए इसको रखके मैंने पूरी तरह से हला लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चमच नमक यह हम डालेंगे इसमें नमक और इसमें डालेंगे थोड़ी सी एक चमच लाल मिर्च डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हिला लेंगे मूलियां जो है वो अल्रेडी पानी छोड़ लिया जो है वो पानी छोड़ लगाती है तो इसमें हम पानी एड नहीं करेंगे वस इसको अच्छी तरह से हिला लेंगे कि यह दिखिए यह बन गए है हमारी आगलू मूलियां की सबजी बहुत ही टेस्टी होती है एक बड़े आप लोग भी जरूर ट्राय करना और मुझे बताना कि कैसी बने हैं बहुत ही हलो अब्रिवान तो अभी बच चुके हैं रात के पॉने बारा और मैं इतनी देर से व् आपने कर पाई कि मैं बहुत ज्यादा बीजी हो गए थी और अभी मैं खाने जा रही हूं आइस्क्रीम मैंगो वाली यह बहुत टेस्टी आइस्क्रीम है तो आप भी खाईजी आप भी तो यह बहुत टेस्टी टेस्टी है पूरा इसमें अंदर फील है मैंगो वाली आइस और कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा आज का व्लॉग और मैं आप व्लॉग को करती हूं एंट तो बाबाई मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में